नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर छोटेलाल गुप्ता, असिस्टेंट प्रोफेसर। हिंदी कहानियों की श्रृंखला में आज मैं एक कहानी सुनाऊंगा, मुंशी प्रेमचंद की कहानी पंच परमेश्वर। जुम्मन शेख और अलगू चौधरी का धर्म भले ही अलग अलग था, पर उनकी यह दोस्ती छुटप्पन से ही थी। जुम्मन शेख की एक खाला यानी मौसी थी, जिनका जुम्मन के अलावा इस दुनिया में कोई न था। वह जुम्मन के साथ ही रहती थी। पहले उनकी खूब आवाभगत होती थी, पर जब से खाला जान की सारी जायदाद जुम्मन ने अपने नाम लिखवा ली, तब से खाला रोटी के साथ साथ कड़वी बातों के तीखे घूंट भी जुम्मन की पत्नी से पीने लगी। कुछ समय तक खाला सहती रही, पर असन्ना होने पर उसने पंचायत बिठाने का निर्णय लिया। झुकी हुई पीठ को लाठी के सहारे खींचती हुई खाला ने पूरे गांव को पंचायत का न्योता दिया। अलगू चौधरी को उसने विशेष आग्रह से बुलाया। सभी एक पेड़ के नीचे एकत्रित हुए। पंचायत का कार्य शुरू हुआ। पंचों के सामने खाला ने अपना पक्ष रखा। मैंने अपनी जायदाद तीन साल पहले जुम्मन के नाम कर दी। जीवन भर मुझे रोटी कपड़ा देना इसने कबूल किया था। अब रोज रोज की कीट कीट मुझसे नहीं सही जाती। न पेट की रोटी मिलती है और न ही तन का कपड़ा। मेरी गलती हो तो बताओ, बस अब तुम पंचों का ही सहारा है। जुम्मन से पंच चुनने को कहा गया। उसने यह जिम्मेदारी खाला को दे दी। खाला ने अलगू चौधरी को सरपंच चुना। अलगू ने ऐतराज करना चाहा क्योंकि जुम्मन उसका मित्र था, पर खाला ने ईमान का वास्ता दे दिया और अलगू को सरपंच बनना पड़ा। कहा जाता है कि पंच में परमेश्वर का वास होता है। न्याय का न कोई मित्र होता है न कोई दुश्मन। यही स्थिति अलगू की सरपंच की कुर्सी पर बैठने पर हुई। अलगू ने दोनों पक्षों की बात सुनी और अपना फैसला सुनाया। पंचों ने विचार किया है कि खाला जान को महीने का खर्च दिया जाना चाहिए। उनकी जायदाद से इतना मुनाफा अवश्य होता है कि खर्च दिया जा सके। यदि जुम्मन खर्च न दे सके तो खाला की जायदाद उन्हें वापस कर दी जाए। फैसला सुनते ही जुम्मन सकते में आ गया। मित्रता की जड़ ही मानो हिल गई हो। मन ही मन वह बदला लेने की सोचने लगा और उसे अवसर भी शीघ्र ही मिल गया।
अलगू के पास बहुत ही सुंदर बड़े बड़े सींगों वाले एक जोड़ा बैल थे। देव योग से एक बैल पंचायत के महीने भर बाद ही मर गया। अकेला बैल किस काम का? जोड़ा ढूँढने पर भी न मिला तो अलगू ने गाँव के समझू साहू के पास उसे बेचना उचित समझा। साहू जी के पास इक्का गाड़ी थी, जिसमें लाद कर गाँव का सामान गुड़ घी मंडी ले जाते थे और मंडी से नमक तेल लाकर गाँव में बेचते थे। चौधरी से बात की, मोल भाव किया। एक माह में बैल की कीमत देने का वादा कर बैल को घर ले आए। नया बैल पाकर समझू साहू ने उसे रोदना शुरू कर दिया। दिन में तीन चार चक्कर लगाना शुरू कर दिए। उन्हें न चारे की फिक्र थी, न पानी की, और यदि बैल का दम फूलता, आनाकानी करता तो डंडों की बरसात झेलता। उधर चौधरी के घर उसे काम कभी कभार और खाना भरपूर मिलता था। थोड़े ही दिनों में उसकी हड्डियाँ निकल आई थी। एक दिन चौथा चक्कर था। साहू ने दुगुना बोझ लाद दिया था। दिन भर का थका हारा पैर न उठते थे। साहू जी कोरे फटकारने लगे। दम लगाकर बेचारा भागा। पैर लड़खड़ाए, जो गिरा तो उठ न पाया। साहू जी ने बहुत पीटा, टांग खींचा, नथनों में लकड़ी ठूसी, पर सब बेकार, वह मर चुका था। दूर दूर तक सन्नाटा, सामान लेकर घर कैसे जाए? चिंतित साहू ने वही रात को रुकने की सोची। आधी रात तक जगे रहे, पर जब सुबह आँख खुली तो तेल के पीपे और टेंट में बंधा रुपया भी गायब पाया। सिर पीटा, पछाड़ खाई और किसी तरह घर पहुँचे। कई महीने बीतने के बाद भी साहू अलगू को पैसा देने की बात पर ही गाली गलौज करने लगता था। बात बहुत बिगड़ जाने पर गाँव वालों ने दोनों को पंचायत करने की सलाह दी। आखिरकार संध्या समय पंचायत बैठी। पंच चुनने की बारी आई। अलगू से पूछा गया तो उन्होंने समझू साहू को पंच चुनने को कहा। समझू साहू ने अकर कर कहा, जुम्मन शेख मेरी ओर से। जुम्मन का नाम सुनते ही अलगू चौधरी का कलेजा बैठने लगा, पर जुम्मन के स्वीकृति दे दी और जुम्मन सरपंच नियुक्त हो गए। बदले की आग में जलते हुए जुम्मन ने जब सरपंच का उच्च पद संभाला तो सहसा उन्हें उनके दायित्व का ज्ञान हो गया। उनके सामने अब केवल न्याय था। दोनों पक्षों से सवाल जवाब करने के बाद उन्होंने अपना फैसला सुनाया।
अच्छी तरह विचार कर पंच इस फैसले पर पहुंची है कि समझू को बैल का पूरा दाम देना चाहिए। जिस समय बैल लिया जाता था उस समय उसे कोई बीमारी न थी। अगर तभी बैल का दाम दे दिया जाता तो आज यह विवाद नहीं होता। बैल की मृत्यु का कारण उसे कठिन परिश्रम लिया जाना तथा उचित चारे दाने का प्रबंध न किया जाना है। फैसला अलगू ने सुना। खुशी से सराबोर उठकर जोर से बोले, पंच परमेश्वर की जय। चारों ओर से पंच परमेश्वर की जय की प्रतिध्वनि होने लगी। थोड़ी देर बाद जुम्मन ने आकर अलगू को गले लगाया और बोले, मैं तुम्हारा जानी दुश्मन बन गया था, पर आज पंच के पद पर बैठकर जाना कि उस समय न्याय के अलावा और कुछ नहीं सूझता है। मुझे क्षमा कर दो मेरे भाई। अलगू भी रोने लगे। अश्रु धारा बह चली और उस जल ने दोनों के मन का मैल धो डाला। उनकी प्रेम लता फिर से लहलहाने लगी।